Okay, let's start without wasting time. अगर आप प्रीवियसली सेशंस को नहीं देख रहे हो, छोटे छोटे सेशंस ही हैं, तो देख के आना, बिकॉज कंटिन्यूटी में ये चल रहा है। अगर कंटिन्यूटी टूट जाएगी बीच में तो आपको समझने में दिक्कत आएगी। सबसे पहले अब हम बात करते हैं कि रिवर्सल और कंटिन्यूशन। इससे पहले हम लोगों ने क्या देखा कि ग्रीन और रेड से बाजार का हाल कैसे पता करें, किस वाले तरीके के स्कोर में कौन सी स्ट्रेटेजी को यूज़ करना है, वो सारी चीज़ें हम लोगों ने देखी। कब trading नहीं करना है, बिकॉज trading ना करना भी is also trading and sometimes it a profitable trading, ठीक है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ के हम लोग समझते हैं रिवर्सल और कंटिन्यूशन का मतलब क्या होता है और trading हम लोग रिवर्सल और कंटिन्यूशन में कैसे करते हैं। हम लोगों को, कुछ लोगों को सेल के ट्रेड पसंद हैं कि मुझे मार्केट में शॉर्ट सेल करना पसंद है, कुछ लोगों को बाय के ट्रेड्स पसंद है। और मैंने आपको बताया था कि 10 में से 7 बार आपको दोनों अपॉर्चुनिटी मिलेंगी, मतलब बाय करने की भी अपॉर्चुनिटी मिलेगी, सेल करने की भी मिलेगी। तो हमें बस अपनी अपॉर्चुनिटी का वेट करना है, ठीक है। अगर आपको दोनों भी पसंद है, दोनों पे मार्केट हो, आपको अच्छी स्ट्रेंथ है तो आप दोनों कर सकते हो। लेकिन मैंने ऐसी जर्नी में देखा है, जैसे मैं भी सेल साइड के ट्रेड ज़्यादा बेहतर लेता हूँ बाय साइड की वजह से। ऐसा नहीं कि बाय के ले नहीं सकता या फिर बाय के लेता नहीं हूँ, बाय के भी बराबर लेता हूँ, सेल के भी बराबर लेता हूँ, लेकिन सेल के कॉन्फिडेंट ज़्यादा होता हूँ, ठीक है। कॉन्फिडेंट मतलब वो पोजिशन फुल क्वांटिटी में लेता हूँ। सेम चीज़ आपका भी होगा, किसी का होता है कि बाय साइड के ट्रेड ज़्यादा लेता है, प्रेफर करता है, तो उसको क्या होता है उस तरीके की ट्रेड्स लेने हैं। लेकिन रिवर्सल और कंटिन्यूशन हमें कब करना है, देखो कंटिन्यूशन की स्ट्रेटेजी हमें कब यूज़ करनी है, जब मार्केट आपकी ये वाला है, इसमें हमें क्या करना है, कंटिन्यूएशन। कंटिन्यूएशन का मतलब क्या होता है, मतलब क्या है, ट्रेंड कंटिन्यू, मतलब मार्केट ऊपर जा रहा है, बीच में पुल बैक देता है, फिर मार्केट ऊपर जाता है, पुल बैक देता है। तो हमें शॉर्ट के ट्रेड्स नहीं ढूंढने हैं, जो मार्केट का ओवरऑल ट्रेंड है उसके कंटिन्यूएशन में अपने को ट्रेंड ढूंढना है, राइट। तो वो चीज़ अपने को ध्यान रखनी है। अब ये दोनों ही ग्रीन है तो अपने को बाय साइड के ट्रेड ढूंढना है, दोनों ही रेड है तो अपने को सेल साइड के ट्रेड ढूंढना है कंटिन्यूएशन में, मतलब जो ट्रेंड ओवरऑल चल रहा है उसके उसमें। लेकिन यहाँ पे कुछ लोगों को रिवर्सल भी पसंद होता है, ठीक है। रिवर्सल कैसे आता है डेटा पे वो अभी हम लोग देखेंगे। अभी चार्ट पे रिवर्सल कैसे आता है पहले हम लोग वो देखेंगे, उसके बाद हम लोग फिर रिवर्सल डेटा पे देखेंगे, ठीक है। तो रिवर्सल का मतलब क्या होता है, अगर मार्केट ऊपर जा रही है तो मैं तो जाने दूंगा भैया, मुझे तो मार्केट ऊपर जा रही है, मुझे मतलब नहीं, मैं ट्रेड नहीं लूंगा, लेकिन सेल का ट्रेड जरूर लूंगा। तो सेल कब करूंगा मैं, ऑब्वियसली पुल बैक पे सेल करने से कोई फायदा नहीं है ना। मार्केट ऊपर जा रहा है, पुल बैक पे सेल करके छोटा सा रिस्क हो, छोटा सा रिवॉर्ड होगा, रिस्क बड़ा हो जाता है। तो मैं रिवर्सल के बारे में सोचूंगा। चार्ट पे रिवर्सल के कौन कौन से पैटर्न हम लोगों ने पढ़े हैं बचपन में, प्राइस एक्शन, बचपन मतलब जब आप स्टार्टिंग में trading करते हो उस टाइम पे आप पढ़ते हो, है ना, कौन कौन से। अगर मुझे सेल ढूंढना है, मतलब बेयरिश रिवर्सल ढूंढना है, ठीक है, मुझे सेल का ट्रेड ढूंढना है, तो मैं क्या करूंगा, मार्केट में या तो एम पैटर्न का वेट करूंगा, मार्केट इस तरीके से एक एम पैटर्न बनाए, ठीक है, यहाँ पे ऊपर जाए, नीचे आए, ऊपर आए, लेकिन जब तक कि तोड़ के नीचे गिरती है तब तक वो आपको पता चला हुआ अरे यार पूरी कहानी खत्म हो गई, राइट। दूसरी चीज़ क्या होती है, एम पैटर्न हो गया, यानी कि एक रिवर्सल में। दूसरा चीज़ हमारा क्या होता है कि यहाँ से यहाँ तक एक ट्रेंड लाइन बनती हुई आती है और चैनल का ब्रेकडाउन देती है। अगर ये ट्रेंड लाइन आपको नहीं आती है करनी तो आप क्या करो, आई बटन में वीडियो लगी होगी, वो आई बटन में जाके आप इसको वीडियो को देखना, ट्रेंड लाइन की वीडियो को, तो वो कैसे करते हैं वो आपको वहाँ से आइडिया लग जाएगा चार्ट्स पे। अभी मैं आपको सिर्फ और सिर्फ RV Setup क्लियरली समझा रहा हूँ, ठीक है। तो ये हम लोग ट्रेंड लाइन पे रिवर्सल ढूंढते हैं। तीसरा रिवर्सल हम लोग कब ढूंढते हैं, कोई भी मार्केट में कंसोलिडेशन हो रहा है, मान लो मार्केट ऊपर जा रही है और यहाँ पे आके आपका कंसोलिडेट करनी चालू कर दी और फिर आपका एक ब्रेकडाउन दे दिया, राइट। सेलिंग साइड में जनरली कंसोलिडेट नहीं करती, सीधा गिर जाती है, बट होता उसमें भी है, ठीक है। तो तीन तरीके के रिवर्सल हम लोग चार्ट पे देखते हैं, कौन से, ट्रेंड लाइन का रिवर्सल, एम पैटर्न का रिवर्सल और कंसोलिडेशन का रिवर्सल। अब इसमें क्या होता है, बुल साइड में ये तो बेयर हो गया, राइट, इसका उलट क्या होगा, बुल। तो बुल में क्या होता है आपका, मार्केट आपका नीचे आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, और आपका एक इसकी जगह पे क्या बनता है, एक डब्लू पैटर्न, ठीक है। जैसे उसमें एम बनता है, इसमें क्या बनता है, डब्लू। ट्रेंड लाइन, इसमें डाउन साइड की ट्रेंड लाइन बन रही होगी, राइट, इस तरीके से। किस तरीके से, मैं ब्लैक कलर कर देता हूँ ब्लू पे ये, और ऊपर जाएगा जब ब्रेकआउट आएगा। अगेन बाय का ट्रेड कहाँ पे इनिशिएट करना होता है, ट्रेंड लाइन पे, वो आई बटन में आपको वीडियो मिलेगी, उसी पे जाके आपको देख लेना है, ठीक है। तो ये ट्रेंड लाइन हो गई। तीसरा क्या होगा, मार्केट नीचे के लेवल पे कंसोलिडेट कर रही है, मार्केट नीचे आई और यहाँ पे आके आपको कंसोलिडेट कर रही है एंड देन आपका ब्रेकआउट दे दिया, राइट। लेकिन ये ब्रेकआउट लेजिट होगा या नहीं होगा ये कैसे पता चलेगा, यही आपको सेम चीज़ RV Setup के डेटा पे पता चलने वाला है, ठीक है। तो तीन तरीके के रिवर्सल ट्रेड पकड़े हमने कि रिवर्सल क्या होता है, अगर मार्केट नीचे आ रही है तो मुझे बाय का ट्रेड पकड़ना है, मार्केट ऊपर जा रही है तो मुझे सेल का ट्रेड पकड़ना है। कंटिन्यूशन का ट्रेड का मतलब क्या होता है, मार्केट ऊपर की तरफ ट्रेंड पे जा रही है और मुझे, आ, उसी डायरेक्शन में, मतलब ऊपर की साइड, बुल की साइड ही ट्रेड पकड़ना है। मैंने क्या बताया था कि 10 में से 7 ट्रेड्स आपके दोनों साइड मिलते हैं जिसमें रिवर्सल में प्लान कर सकते हो, 3 ट्रेड आपको कंटिन्यूशन में पकड़ने होते हैं 10 में से, ठीक है। तो रिवर्सल का ट्रेड समझा क्या होता है, आपका कंटिन्यूशन का ट्रेड समझा क्या होता है, किस पॉइंट पे बाय करना है, सेल करना है और आपका एग्जिट करना है, ये अभी मैंने आपको डिस्कस ही नहीं किया है। मैं सिर्फ आपको रिवर्सल बताया कि रिवर्सल कैसे होता है और कंटिन्यूशन का मतलब क्या होता है। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पकड़ेंगे कि व्हेन टू बाय, बाय करते कब है, सेल करते कब है, ये चीज़ हम लोग देखने वाले हैं। और उसके बाद फिर हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन से टूल्स को आप यूज़ कर सकते हो अगर आपको स्टार्टिंग लेवल पे कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.